Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम ये जो stone chain है, stone chain ऐसे चेन स्टिच करना सीखेंगे। सिर्फ stone chain नहीं, ऐसे जितने भी चेन मिलते हैं आज हम सीखेंगे कि इनको कैसे स्टिच करते हैं aariembroidery से। तो और साथ में हम देखेंगे कि हम आरी में कैसे ओरिजिनल peacock feather को यूज़ करते हैं। तो इसके लिए जो जो, जो stone chain है इसको स्टिच करने के लिए हमको चेन स्टिच ही यूज़ करना है, पर पैटर्न अलग है। देखिए हम इस पैटर्न में चेन स्टिच का यूज़ करेंगे, पर पैटर्न देखिए इस पैटर्न सेम चेन स्टिच ही होगा, पर उसको सिलने का तरीका अलग है। स्ट्रेट नहीं जाके हम इस पैटर्न में सिलेंगे। इसके लिए हमें चाहिए फेब्रिक ग्लू, कटर और कोई सा भी जो चेन जो होता है वो आप ले लें, काट लें अपने हिसाब से और ग्लू लगा के उसको आप कपड़े में लगा लें। याद रखें जब आप शुरुआती दौर पे आप ये ठीक रहता है, सेफ रहता है कि आप ग्लू से ग्लू का इस्तेमाल करें। जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे आपको सिलाई आती जाएगी, तब आप बिना ग्लू के भी ये सिल सकेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। जब इसे ड्राई होने देते हैं। अब देखिए मैंने धागा निकाला है, मैंने ब्लैक धागा लिया है ताकि आप देख देख पाए, समझ में आए पैटर्न आपको। तो देखिए इस तरफ से धागा, इस तरफ से धागा मुझे उस तरफ लेके जाना है। फिर धागा पियर्स करके मैंने देखिए इस तरफ से इस तरफ लेके गई हूँ मैं। फिर यहाँ से मैंने पियर्स करके धागा उठाया, फिर सामने इसी साइड में एक चेन दिया। उसके बाद मैं क्या करूँगी, मैं ये धागा फिर दूसरे साइड ले जाऊंगी। दो जो पर्ल है, दोनों पर्ल के बीच में जो कनेक्टिंग स्पेस है उस पे हमको इस पार से उस पार करना है और उस कनेक्टिंग स्पेस पे जाने के लिए उस तरफ हमें एक चेन स्टिच डालना है। देखिए ये देखिए यहाँ से लेके फिर मैं इस, इस साइड में आ गई।
चलिए अब मोर पंख का इस्तेमाल करते हैं। मैं यहाँ पे ग्लू से इसको मोर पंख को लगा दूंगी। आपको जिस शेप में मोर पंख चाहिए उस हिसाब से आप उसको काट सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। अच्छी तरीके से ग्लू लगा लें। ग्लू लगा के ऐसे मोर पंख को यहाँ पे प्लेस कर दे आ, मैं प्लेस कर दे रही हूँ, लगा दे रही हूँ। ऊपर का हिस्सा भी मैं मोर पंख से ही लगाऊंगी और ये बस ट्यूटोरियल के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ। बाद में जैसे जैसे हम आगे सीखेंगे मैं कैसे ब्लाउज़ में या कुर्ती में मोर पंख का इस्तेमाल करूँगी वो भी दिखाऊंगी। अब मैंने गोल्डन धागा ले लिया है और 23 नंबर की नीडल ली है और इससे मैं इसकी पूरी बॉडी पे चेन स्टिच डाल दूँगी। ये देखिए मैंने चेन स्टिच डालना शुरू कर दिया है और छोटे छोटे चेन स्टिच डाल के आप इसके पूरे बॉडी को कंप्लीट कर लें। जब भी आप मोर पंख लगाएं तो जो स्टोन चेन है उसके चारों तरफ स्टोन चेन लगाना मस्ट है। आरी के लिए, आरी का यही नियम है। तो आप ग्लू के साथ, मैंने कहा ना जब आप सीख रहे हैं तो ग्लू का इस्तेमाल करें, तो ग्लू के साथ स्टोन चेन चारों तरफ लगा लें। aariembroidery में मोर पंख के साथ स्टोन चेन लगाते ही हैं, तो आप भी ऐसे ग्लू डाल के फिर जो स्टोन चेन है उसके चारों तरफ लगा लें।
और अभी थोड़ा ड्राई हो गया है तो जैसे हमने सीखा है, जिस तरह से लॉक करते हैं स्टोन चेन को, उस हिसाब से चेन स्टिच डाल डाल के हम उसी पैटर्न में सिल के हम इसको लॉक कर देंगे। चलिए लॉक हो गया है। अब क्या करना है, अब चेन स्टिच के चारों तरफ हमें जो स्टोन चेन है उसके चारों तरफ हमें चेन स्टिच डालना है। आरी में आप कुछ भी ड्राइंग करें, कुछ भी बनाएं, उसके चारों तरफ आपको चेन स्टिच डालना मस्ट है। तो अब मैं क्या करूंगी, मैं देखिए मैं इसके जो स्टोन चेन है इसके चारों तरफ सिंपल चेन स्टिच डाल दूंगी। चेन स्टिच कंप्लीट हो गया है। अभी इसको प्रिजर्व करने के लिए हमें देखिए जो ट्रांसपेरेंट नेल पॉलिश मिलती है या फिर वार्निश, दोनों में से कुछ भी इसमें लगाना मस्ट है। आप ब्लाउज में लगाए या कुर्ती में लगाए या बच्चों के कपड़ों में ये मोर पंख का इस्तेमाल करें, मगर स्टिच करने के बाद आपको या तो जो ट्रांसपेरेंट नेल पॉलिश होती है वो या वार्निश, इससे ही ये सेफ रहेगा और ये विथ टाइम मतलब समय के साथ ख़राब नहीं होगा। तो इसलिए इसका इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है, या तो ट्रांसपेरेंट नेल पॉलिश या फिर वार्निश। ये ख़त्म हो गया है, मैंने वार्निश लगा दिया है, सूख भी गया है। और देखिए एक्चुअली शायद कैमरा में उसकी चमक आ भी नहीं रही होगी उतनी अच्छी, मगर ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। आप बताएं कि ये कैसा हुआ। तो ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।